Welcome to The Web Maths. प्रश्नावली 8.4 का क्वेश्चन नंबर 2 है कि कोण ए के सभी त्रिकोणमितीय अनुपात को हमें सेक ए के पदों में लिखना है। जैसे sine A, cos A, tan A, सभी को हमें किसके टर्म में चेंज करना है, सेक के टर्म में। बिल्कुल इजी है, आराम से कर देंगे। उसे कुछ टेबल मैंने अपने बेसिक लेक्चर में बताया था, उसका यूज करेंगे और हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व कर देंगे। सबसे पहले लेंगे हम लोग साइन ए। तो हम लोग जानते हैं कि हम लोग साइन को सीधे तो को सेक में चेंज नहीं कर सकते हैं, लेकिन अगर हम साइन को कॉस में चेंज कर दें तो फिर हम लोग कॉस से आसानी से सेक में चेंज कर देंगे। तो यही प्रिंसिपल लगाएंगे और हमारा आंसर आ जाएगा। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। तो हम लोग जानते हैं कि साइन स्क्वायर ए बराबर क्या होता है, one minus cos square A. लेकिन हमें क्या चाहिए, सिर्फ साइन ए। तो सिंपल है, साइन ए बराबर जब भी स्क्वायर हो उधर जाता है क्या चल जाता है, रूट चढ़ जाता है। मतलब ये रूट हमारा चढ़ गया, one minus cos square A. ठीक है, तो अब तो बहुत ईजी हो गया। वन माइनस, हम लोग जानते हैं कॉस ए किसके और होता है, वन बाई सेक ए, लिख देंगे वन बाई सेक ए और स्क्वायर है तो स्क्वायर लगा देंगे। ठीक है, तो रूट के अंदर अब बिल्कुल इजी एलसीएम ले लेंगे, वन नीचे एलसीएम क्या आएगा, सेक स्क्वायर ए और वन से सेक स्क्वायर ए कितना बार में, सेक स्क्वायर एक बार में, तो sec square A minus sec square A, sec square A कितना लगेगा, वन बार में, तो ये हमारा वन। तो देख सकते हैं हमने साइन को किसके टर्म में चेंज कर दिया, सेक के टर्म में चेंज कर दिया। हम लोग अगर चाहें तो इसे एक स्टेप और बढ़ाकर लिख सकते हैं। वो क्या है कि हम लोग सेक स्क्वायर ए और माइनस वन और बटा में सिर्फ सेक ए लिख सकते हैं। ऐसा क्यों मैंने किया, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि किसी भी टर्म पर अगर जैसे सेक स्क्वायर ए है और उस पर रूट चढ़ा हुआ है तो हम लोग जानते हैं कि स्क्वायर से रूट कट जाता है, इसलिए मैंने ऐसा किया और यही एक राइट आंसर है। तो हमने साइन को चेंज कर दिया। अब किस किसको चेंज कर सकते हैं हम लोग, कॉस, कॉस को चेंज कर देते हैं, तो कॉस ए। तो ये तो सबसे इजी टर्म है, हम लोग जानते हैं कॉस ए और क्या होता है, वन बाई सेक ए, और हमने सेक के टर्म में चेंज कर दिया। क्यों, क्योंकि हमने पढ़ रखा है कि कॉस ए किसका उल्टा है, वन बाई सेक ए का होता है। और हम लोग टेन के टर्म में कर देते हैं, तो चलिए लिखते हैं टेन ए, चेंज किस में करना है, सेक के टर्म में। तो बहुत ईजी है, हम लोग जानते हैं कि टेन स्क्वायर ए बराबर sec square A minus one होता है। तो यहाँ पर टेन ए की जगह सबसे पहले टेन स्क्वायर ए लेंगे, जो मान है क्या मान है, sec square A minus one रखेंगे। और हम लोग जानते हैं कि जब भी इधर इक्वल टू के इधर स्क्वायर हो और उधर जाता है तो क्या चढ़ जाता है, रूट चढ़ जाता है। मतलब रूट के अंदर रूट के अंदर हमारा sec square A minus one. तो साइन ए, कॉस ए और टेन ए को भी हमने इस टर्म में चेंज कर दिया। तो हम आराम से लिख सकते हैं क्या, टेन ए बराबर में क्या, simply sec square A minus one. बचा क्या हमारा सिर्फ कॉसेक ए और कॉट ए, इसे भी हम लोग इजीली रूप से चेंज कर देंगे। चलिए अब चेंज करते हैं किसके, हमें कॉसेक ए को, कॉसेक ए। तो हम लोग कॉसेक ए को तो सीधे चेंज नहीं कर सकते हैं, लेकिन अगर कॉसेक को हम साइन के टर्म में चेंज कर दे और फिर साइन को हम लोग कॉस के टर्म में चेंज कर दे और कॉस से सेक में चले जाए, तो ऐसे ये हमारा एक साइकिल बन जाएगा और हम लोग आसानी से सॉल्व कर लेंगे। चलिए इसे भी सॉल्व कर लेते हैं। तो हमें क्या पता होता है, कॉसेक ए बराबर हमें पता होता है क्या होता है, वन माइनस साइन ए, ठीक है। फिर हमें पता है वन माइनस क्या, हमें ये पता होता है कि साइन स्क्वायर ए बराबर one minus cos square A, but यहाँ पर सिर्फ साइन है तो सिंपली इस रूट स्क्वायर को हटाएंगे और उधर रूट चढ़ा देंगे। साइन ए बराबर रूट के अंदर one minus cos square A. चलिए ये काम यहाँ कर देते हैं। तो साइन ए और क्या हो जाएगा, रूट के अंदर one minus cos square A. यहाँ तो सबको पूरा क्लियर होगा। फिर हम लोग जानते हैं कि कॉस किसका उल्टा होता है, कॉस होता है वन बाई साइन ए, पर यहाँ पर क्या है, यहाँ पर कॉस स्क्वायर है, तो इस पर भी क्या हो जाएगा, स्क्वायर चढ़ जाएगा, ठीक है। तो हमारा वन बाई रूट के ही अंदर one minus cos square A क्या हो जाएगा, one by sec square A. अब सिंपली रूप से क्या करेंगे, एलसीएम ले लेंगे। रूट के अंदर क्या होगा, वन, तो एलसीएम क्या आएगा, सेक स्क्वायर ए, फिर वन से सेक स्क्वायर ए कितना आर में, सेक स्क्वायर ए आर में, सेक स्क्वायर ए और माइनस सेक स्क्वायर से सेक स्क्वायर ए कितना आर में, वन बार में। बिल्कुल लीजिए, इससे हम लोग एक स्टेप और बढ़ा के ले सकते हैं, रूट के अंदर sec square A minus one और सेक स्क्वायर ए किस कैसे ले सकते हैं, ये दोनों इस पर भी रूट है और इस पर भी, तो क्या है हमारा अंदर सेक स्क्वायर ए, तो स्क्वायर से रूट कट जाता है, मतलब सिर्फ होगा कि हमारा ये सेक ए। और हम लोग बेसिक में जानते हैं कि ये इससे गुना हो जाता है, मतलब सेक ए रूट के अंदर sec square A minus one, और हमारा सिर्फ अब कॉट का बचा उसे भी कर लेते हैं।
अब हम लोग कॉट को भी चेंज कर देंगे। तो हम लोग जानते हैं कॉट ए और क्या होता है, one minus tan A. Tan में क्यों चेंज किया, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि सिंपली रूप से कि टेन ए तो नहीं बट टेन स्क्वायर ए बराबर होता है sec square A minus one. सिर्फ टेन लिखा हुआ है तो स्क्वायर हटाएंगे और उधर रूट चढ़ा देंगे, मतलब sec square A minus one. चलिए ये काम यहाँ कर देते हैं। ये क्या हो जाएगा हमारा sec square A minus one. ये क्वेश्चन हमारा सॉल्व होता है। अगले क्वेश्चन का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दे। मैं पूरी सिलेबस कवर कर रहा हूँ और सबसे बेस्ट पढ़ा रहा हूँ।